मई माह के पहले दो दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी 1 मई और 2 मई के सिंह राशिफल के बारे में। ये जो दो दिन है ये कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में जो ग्रहों की स्थिति है वो क्या क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे और किस तरह के परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र के बारे में बात कर लेते हैं। 1 मई का दिन बुधवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है और श्रवण नक्षत्र रहेगा। और ये जो नक्षत्र है ये चर स्वभाव का नक्षत्र है। योग बहुत ही शुभ बनेगा क्योंकि शुभ नाम का ही योग है जिसके स्वामी लक्ष्मी माँ होती हैं। चंद्रमा मकर राशि में है, सूर्य अपनी उच्च राशि भरणी नक्षत्र में है और इस दिन के राहु काल का समय जरूर नोट करें। इस अवधि में कोई शुभ कार्य, कोई नया कार्य ना करें। ये समय होगा दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट से दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट तक। अब 2 मई का दिन तो ये गुरुवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि रहेगी और घनिष्ठ नक्षत्र रहेगा। शुक्ल नाम का योग बना है। चंद्रमा दोपहर में मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में पहुंच जाएंगे, जहां शनि मौजूद है। शनि के साथ चंद्र की युति होगी और सूर्य तो है ही मेष राशि में शुक्र के साथ, साथ में भरणी नक्षत्र में। अब यहाँ जो राहु काल का समय जरूर नोट करें, ये दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट से शाम को तीन बजकर अड़तीस मिनट तक राहु काल का समय रहेगा। इस समय अवधि में कोई भी नया कार्य, कोई भी शुभ कार्य ना करें। जो पहले से चल रहा है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब एक ग्रह का राशि परिवर्तन इस दिन होना है जिसकी हम बात कर चुके हैं। 1 मई को गुरु का राशि परिवर्तन है और ये गुरु का राशि परिवर्तन आपको कैसे रिजल्ट देगा इसके ऊपर मैं पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ, आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। फिलहाल हम बात कर लेते हैं इन दो दिनों के राशिफल के बारे में। अब 1 मई की अगर हम बात करें तो 1 मई का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। आज का दिन आपका स्वास्थ्य अच्छा है तो अपने काम पर आप अच्छे से ध्यान दे पाएंगे। यहाँ तक कि धन संपत्ति के मामले में भी आज का दिन अच्छा होने वाला है। चंद्रमा तो मकर राशि में है। मकर राशि में कहीं ना कहीं चंद्रमा की जो स्थिति है वो थोड़ा सा किसी कुछ कामों में आपको निराश निराश कर सकती है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं। कुछ जो महत्वपूर्ण आपके जीवन के मुद्दे हैं, आपके घर परिवार से जुड़े हुए, आपके रिश्तों से जुड़े हुए, उन मुद्दों को लेकर भावुकता रह सकती है मन में। आपको एक कार्य करना है कि किसी भी काम को, चाहे वो आपके कामकाजी जीवन से जुड़ा हुआ हो, या आपके घर परिवार से जुड़ा हुआ हो। किसी भी काम को जल्दबाजी में आपको नहीं करना है, जल्दबाजी में करने से आपको बचना होगा। दूसरे की भावनाओं को ठेस ना पहुंचे और आप भी अपनी भावनाओं को ठेस ना पहुंचाएं, इसका ध्यान रखें। जितना अधिक दिमाग को शांत रखने की कोशिश करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा और जितना ज़्यादा आप इस चीज़ पर ध्यान देंगे कि कोई कार्य जल्दबाजी में ना हो, कोई फैसला जल्दबाजी में ना हो, भावनाओं को नियंत्रण में रखेंगे, उतना ज़्यादा अच्छा दिन आपके लिए रहेगा। इस दिन बरगंडी कलर जो है वो आपके लिए बड़ा शुभ होने वाला है। बरगंडी कलर का कुछ भी अगर आप वस्त्र धारण करते हैं तो आपके लिए शुभता को बढ़ाने वाला रहेगा। इस दिन आपके जो ननिहाल के लोग हैं, आपके नाना हो गए, मामा हो गए, जो आपका ननिहाल है वहाँ से आपको किसी तरह का सपोर्ट मिल सकता है। ये सपोर्ट आपको किसी भी तरह का हो सकता है, लेकिन उनसे आपको राहत ज़रूर मिलेगी। घर का कोई ऐसा सदस्य जिसकी वजह से आपको परेशानी हो रही थी, उस सदस्य से आप आज बातों के ज़रिए निपटने की कोशिश कर सकते हैं, उनको समझाने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि आपको ज़रूरत होगी उनसे बात करने की और इन परेशानियों को दूर करने की। ये दिन वैवाहिक जीवन के लिए ठीक ठाक रहेगा, प्रेम जीवन के मामले में भी ठीक ठाक रहने वाला है। आपको ये समझना होगा, अगर आपके और आपके पार्टनर के बीच में किसी तरह की कोई दुविधा चल रही है, कोई परेशानी चल रही है, तो ये समझना होगा कि जो शादी का नाम है ये सिर्फ एक दूसरे के साथ वक्त बिताना नहीं, एक दूसरे की भावनाओं को समझना, एक दूसरे की इच्छाओं का सम्मान करना भी है। तो थोड़ा उन चीज़ों की तरफ ध्यान रखें। बाकी ऐसे लोगों से संपर्क आप करेंगे जिनसे काफ़ी लंबे दिनों से बात नहीं हुई है, तो उनसे बातचीत करने का मौका मिल सकता है। अपनी बातें उनके सामने खुलकर रखेंगे। कुछ मनोरंजन की चीज़ों की तरफ भी आपकी रुचि रहेगी, कुछ एंटरटेनमेंट की तरफ भी आपका रुचि रहेगी। और, और जो सिंगल जातक हैं उनके लिए हो सकता है मन में इस बात को चिंता हो, लेकर चिंता हो कि अकेलापन महसूस कर रहे हैं या पर विवाह नहीं हो पा रहा है, उसमें दिक्कतें चल रही हैं, तो उनके लिए थोड़ा सा इंतज़ार और करना है। वैसे तो इंतज़ार क्या करना है, अभी गुरु का राशि परिवर्तन हो चुका है जो कि शादी के कारक भी हैं, तो कहीं ना कहीं अब आगे आने वाला समय आपके लिए आपके विवाह को बनाने वाला होगा। नौकरी और व्यापार इन दोनों के मामले में ही ठीक दिन रहेगा। व्यस्त तो आप रहेंगे लेकिन सही दिन रहेगा। अपने कामकाज में आप गतिविधियां आपकी अच्छी रहेंगी, सुचारू रूप से चलती रहेंगी। आपको अगर ऐसा लग रहा था कि आपका किसी काम पर ध्यान नहीं लग पा रहा था, तो आज आप उन चीज़ों की तरफ भी काम करेंगे, अपने ध्यान को लगा पाएंगे, अपनी काबिलियत को समझेंगे, अपनी स्थितियों को मजबूत कर पाएंगे। स्वास्थ्य देखें तो स्वास्थ्य आपका ठीक है, स्वास्थ्य संबंधी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। यात्रा का योग है, यात्रा करते समय अपने बैग वगैरह का ध्यान रखें तो ताकि किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो। अब बात करते हैं हम 2 मई के बारे में। 2 मई एक तो जो चंद्रमा है उनका राशि परिवर्तन होगा और चंद्रमा राशि बदलकर कुंभ राशि में जाएंगे। कुंभ राशि में शनि मौजूद हैं, शनि चंद्रमा को प्रभावित भी करेंगे। शनि एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत जल्दी प्रताड़ित होते हैं क्योंकि वो मन के कारक हैं और मन छोटी बातों से भी प्रभावित हो जाता है। तो चंद्रमा की ये जो स्थिति है ये सप्तम भाव में है।
जीवन साथी के साथ किसी भी बात को लेकर बहसबाजी ना करें, लेकिन अगर करियर की बात करें तो करियर में सकारात्मक रिजल्ट आपको दिखाई देगा। आप अपनी दिनचर्या में से कुछ ऐसा समय निकालेंगे, ये सोचेंगे, ये विचारेंगे कि कैसे आगे बढ़ा जाए, कैसे चीज़ों को ठीक किया जाए, जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं, तो इन बातों पर ध्यान देंगे। सपने हर एक व्यक्ति देखता है, सपनों को पूरा करने की हिम्मत किसी किसी में होती है। आपको अपने सपनों को पूरा करने के लिए क्या करना चाहिए ये भी आप देखेंगे। अगर आप डेयरी के काम से जुड़े हैं, केमिकल के क्षेत्र में आप जुड़े हैं या फिर इन क्षेत्रों में आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। काम शुरू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। आर्थिक मामलों में चीज़ें ठीक हैं, अनाप शनाप खर्चा करने से बचें। एक होता है खर्चा अच्छी चीज़ों पर, ठीक ठाक चीज़ों पर, मौज मस्ती पर भी, लेकिन एक होता है बिना वजह के खर्चा करना, तो उस चीज़ से आपको बचना होगा। दूसरे चीज़ों से हटकर, सामान्य से हटकर चलने की जब आप सोचेंगे तो वहाँ थोड़ी दिक्कतें हो सकती हैं। अपने लिए वक्त निकालें, थोड़ा सा आकलन करें, अपनी चीज़ों पर ध्यान दें, क्योंकि आकलन करने से आपको ये पता चलता है कि क्या चल रहा है, क्या चीज़ें ठीक चल रही हैं और किन चीज़ों की तरफ आपको फोकस करना है। बाकी चीज़ें जो हैं कल से बेटर आज रहने वाली हैं और ये दिन, दोनों ही दिन जो है शिक्षा के मामले में अगर देखे जाएँ तो शिक्षा के मामले में ठीक ठाक होने वाले हैं। जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनको मेहनत करनी होगी। आगे आने वाले अगर इस वीक में भी आपका अगर कोई एग्ज़ाम वगैरह होता है तो अपना ध्यान बिल्कुल लगाना शुरू कर दीजिए। जितना अधिक ध्यान लगाएंगे उतना अच्छा रहेगा। उपाय की बात करें, क्या उपाय आप कर सकते हैं, तो एक तो गुरु का राशि परिवर्तन हो, होने वाला है, तो उससे जुड़े हुए भी आपको उपाय ज़रूर करने चाहिए। भाग्य भाव में आपके यहाँ गुरु आएंगे, तो इस समय अवधि में जब आप घर से बाहर निकलेंगे तो एक पीला टीका मस्तक पर लगा कर निकलें, अच्छा है, और प्रतिदिन सूर्यदेव को जल भी देते रहें। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर ज़रूर करें।